Hello everyone, welcome to the channel agricultural studies. मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज का ये जो वीडियो है, इस वीडियो के दौरान हम एंटेमोलॉजी सब्जेक्ट की एक course title pest of crops and stored grains and their management की एक very important topic insect pest of stored grains के बारे में बात करने वाले हैं। जैसा कि आप जानते हैं, इंडिया के अंदर ग्रेन्स और पल्सेस ये दोनों स्टेपल फूड हैं। स्टेपल फूड हैं यानी कि इनकी ज़रूरत हमें पूरे साल पड़ती है। अब पूरे साल इनकी ज़रूरत पड़ती है तो हमें इन्हें स्टोर करने की ज़रूरत है, और जब हम इन्हें स्टोर करके रखते हैं तब हम देखते हैं इनके ऊपर वेरियस टाइप ऑफ पेस्ट का अटैक देखा जाता है। तो अब उन्हीं पेस्ट के बारे में आज हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। साथ में हम ये भी जानेंगे कि इनका मैनेजमेंट या हम कह सकते हैं कंट्रोल किस तरह से किया जाता है। ओके, साथ में आपको मैं ये भी बताना चाहूँगा कि इस वीडियो से पहले insect pest of crops and stored grains का ये जो हमारा कोर्स टाइटल है, इसके ऊपर मैं पहले भी कुछ वीडियोस बना चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि STORED GRAIN PESTS के ऊपर काफ़ी अलग-अलग तरह की insect पेस्ट का अटैक देखा जाता है। तो अब इन insect पेस्ट को अगर हम दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर दें या क्लासीफाई कर दें तो वो क्या हो सकते हैं? तो देखिए, वो प्राइमरी पेस्ट या फिर वो सेकेंडरी पेस्ट हो सकते हैं। Primary pest attack the whole grain, मतलब ऐसे पेस्ट जो कि पूरे के पूरे दाने को ही अटैक पहुंचाते हैं, किल करते हैं, तो उसे हम प्राइमरी पेस्ट कहते हैं। वहीं अगर हम बात करें सेकेंडरी पेस्ट की, तो सेकेंडरी पेस्ट वो होंगे जो पूरे दाने को ना अफेक्ट करके ब्रोकन ग्रेन्स वगैरह जो होते हैं, मतलब जो टूटे फूटे दाने वगैरह हुए या फ्लोर हुआ, पाउडरी फॉर्म होगी ग्रेन की, तो उसके ऊपर जो अटैक पहुंचाते हैं तो उन्हें हम क्या कहते हैं, सेकेंडरी पेस्ट कहते हैं। तो इस तरह से छोटा सा क्लासिफिकेशन समझ आ गया होगा आपको। प्राइमरी पेस्ट को फिर हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। कौन कौन से? तो देखेंगे हम ये इंटरनल फीडर्स या एक्सटर्नल फीडर्स हो सकते हैं। जैसा कि नाम से ही समझ आ रहा है, इंटरनल फीडर्स यानी कि ग्रेन के अंदर ही इसका लार्वा बैठा होगा, जो जैसे ही ग्रो करना शुरू होगा उसको अंदर से damage पहुंचाने लगेगा, यानी कि इंटरनली damage पहुंचाएगा। तो ये इंटरनल फीडर्स कहे जाएंगे। एक्सटर्नल फीडर्स यानी कि जो ग्रेन के ऊपर बाहर से उसके ऊपर अटैक पहुंचाएंगे, है ना। इसकी लिस्ट आप नीचे देख सकते हैं। इंटरनल फीडर्स के अंदर rice weevil, lesser grain weevil, Angoumois grain moth, pulse beetle, cigarette beetle, drug store beetle, termid tamarind beetle, sweet potato weevil, potato tuber moth और साथ में एरेकिनेट बीटल्स आते हैं। तो मतलब इतने सारे अलग-अलग तरह के इंटरनल फीडर्स होते हैं। वहीं हम बात करें एक्सटर्नल फीडर्स की, तो इसके अंदर khapra beetle, red flour beetle, Indian meal moth, साथ में फिग मॉथ और एलमंड मॉथ और साथ में राइस मॉथ आते हैं। ओके, तो ये तो सिर्फ हो गए प्राइमरी पेस्ट।
तो फिर सेकेंडरी पेस्ट भी इधर लिखे हैं, जो कि है saw tooth grain beetle, long heeled flour beetle, flat grain beetles, grain lice और ग्रेन माइट। तो कहने का मतलब ये हुआ कि इतने सारे अलग अलग तरह के जो हम देखते हैं पेस्ट हैं, उनका अटैक देखा जाता है स्टोर्ड ग्रेन्स के ऊपर। तो क्या अब हम इन इतने सारे insect पेस्ट को डिटेल में पढ़ेंगे? ऑफ कोर्स नहीं। हम कौन कौन से insect पेस्ट के बारे में डिटेल्स में बात करेंगे? तो देखिए rice weevil, lesser grain borer and khapra beetle. इस वीडियो के दौरान हम इन तीन मेन insect के बारे में बात करेंगे, rice weevil, lesser grain borer और Khapra Beetle. आगे ये जो चार और insect हैं, इस वीडियो का जो पार्ट सेकंड होगा उसके अंदर हम डिटेल में बात करेंगे रेड फ्लोर बीटल के बारे में, एंगोइमोइस ग्रेन मॉथ के बारे में और पल्स बीटल और ग्रेन माइट के बारे में। तो हो सकता है आपके दिमाग में आएगा कि ये तीन insect के बारे में ही बात करेंगे तो वीडियो इतना लंबा क्यों? क्योंकि एक पर्टिकुलर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसे हम कह सकते हैं management of stored grain pest, उसके बारे में भी आज हम इस वीडियो के दौरान बात करेंगे, इसलिए थोड़ा सा वीडियो लंबा होने वाला है। ओके, तो चलिए सबसे पहले insect के बारे में बात करते हैं जो कि है rice Weevil. इनका scientific name आप जैसा कि देख सकते हैं ये है सिटोफिलस ओराइजी। अब इनके पास में ही एक और insect लिखा है जो कि है WHEAT WEEVIL, जिसका scientific name है सिटोफिलस ग्रेनेरियस। कहने का मतलब ये हुआ कि इन दोनों का जीनस सेम है और स्पीसीज अलग-अलग है, तो इनके अंदर कुछ छोटे से डिफरेंस भी होते हैं। मॉर्फोलॉजिकली इनके अंदर छोटा सा डिफरेंस पाया जाता है, उसके बारे में थोड़ी देर बाद हम बात करेंगे। लेकिन अगर इनका ऑर्डर हम देखें तो ऑर्डर जो है वो है coleoptera. Coleoptera ऑर्डर आप जानते होंगे कि insects का सबसे बड़ा जो ऑर्डर है, largest order of the insect कौन सा है, तो हम देखते हैं coleoptera ही है, और वहीं इनकी जो फैमिली है वो है कुरकुलियोनिडी। ओके, ध्यान रखेंगे आप इसे। तो अगर अब, अब हम rice Weevil के ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करें तो इसका जो कॉमन नेम है वो आप देख सकते हैं, ये है घुन, है ना। घुन आपने शायद सुना भी होगा, एक कहावत है कि गेहूं के साथ घुन भी पिस जाता है, है ना। तो शायद उसी वहाँ इसी घुन के बारे में बात की गई है। खैर इसके एक और कॉमन नेम देखिए, घुन, किला, घनेरा और सुंड वाली सुरसुरी। सुंड, सुंड वाली सुरसुरी का क्या मतलब है? जैसा कि आप जानते हैं ये विविल हैं। विविल वो insect होते हैं जिनके आगे स्नाउट पाई जाती है। स्नाउट मतलब ऐसे सुंड पाई जाती है, तो इसलिए हम इसे सुंड वाली सुरसुरी कहते हैं, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें इनकी होस्ट की, तो देखिए rice Weevil का जो अटैक है वो राइस पे तो देखा जाता ही है, साथ में वीट, बार्ले, मेज और ज्वार पे भी देखा जाता है। तो दिमाग में ये आती है कि जब इसका attack rice, wheat, barley, maize और ज्वार इन सब पे देखा जाता है तो इसका नाम rice Weevil ही क्यों दिया गया? तो देखिए नेक्स्ट लाइन में लिखा हुआ है, it is called the rice weevil only because it was found to be infesting rice when it was described for the first time. जब पहली बार इसे देखा गया था, अटैक करते हुए इसे ऑब्जर्व किया गया था, तो उसे हमने देखा इसे राइस के ऊपर ही ऑब्जर्व किया गया था, इसलिए इसका नाम जो है वो rice Weevil पड़ गया। बाकी इसका अटैक वीट, बार्ले, मेज और ज्वार पे भी देखा जाता है। समझ आ गई होगी आपको बात। नेक्स्ट देखिए बोथ, अब इसके damage की हम बात करें तो both adults and larva, larva के अंदर कौन सा ग्रब स्टेज जिसे हम कह रहे हैं वो डैमेजिंग है, यानी कि इनके अडल्ट्स भी damage पहुंचाते हैं और साथ में हम देखते हैं ग्रब फॉर्म जो है वो भी डैमेजिंग होती है। The grain on which they feed vigorously, मतलब एक साथ ये ग्रेन्स के ऊपर अटैक करते हैं, so much so the grain is rendered unfit for human consumption. इस तरह से इसका इन्फेस्टेशन होगा, इस तरह से ग्रेन को ख़राब कर देंगे कि ह्यूमन उसे कंजप्शन नहीं कर पाएगा, है ना, उसे खा नहीं सकते हम, as well as for the feed seed purpose, और उनको हम सीड्स के रूप में भी काम नहीं ले सकते। तो समझ आ गया होगा कि इस तरह से एडल्ट और लार्वा दोनों ही इसके insect जो है damage पहुंचाते हैं। आप ध्यान रखेंगे कि इनके अंदर जो स्नाउट है इसके अंदर मैंडिबल्स काफ़ी स्ट्रांग होते हैं। अब इन मैंडिबल्स की वजह से ये दोनों क्या करते हैं, damage पहुंचाते हैं। Okay, grub is more injurious than the adult. Grub forms जो होती है वो एडल्ट फॉर्म से ज़्यादा इंजीरियस होती है। क्यों? जैसा कि आप जानते हैं कि भाई ग्रब छोटी फॉर्म है, अभी इनको बड़ा होना है, तो मतलब इनकी डिमांड ज़्यादा है, इनको ज़्यादा खाने की ज़रूरत है, तो इसलिए ये damage ज़्यादा पहुंचाते हैं। ठीक है, adult in makes a tiny holes into the grain. अब एडल्ट जो होते हैं वो टाइनी होल्स कर देते हैं ग्रेन्स के अंदर, और जैसा कि आप जानते हैं कि rice Weevil क्या है, एक इंटरनल फीडर्स हैं, तो इसके अंदर फिर बाद में ये एग लेइंग भी करेंगे। ठीक है, वो life cycle के अंदर हम बात करेंगे। खैर नेक्स्ट देखिए, usually it is active throughout the year. ऐसे तो ये पूरे साल का damage देखा है, but serious damage is caused from July to November. लेकिन जुलाई से नवंबर के बीच में इसका इन्फेक्शन या इन्फेस्टेशन ज़्यादा देखा जाता है। क्यों? क्योंकि उस दौरान हम देख सकते हैं एनवायरमेंटल कंडीशन इनके लिए फेवरेबल हो जाएगी, मॉइस्चर वगैरह फेवरेबल हो जाएगा, उस वजह से damage इनका ज़्यादा देखा जाएगा। Under favourable condition it is found in great number and due to respiration heat spots और dry heating are found on the grains. काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखेंगे आप इसे कि जो rice Weevil है वो जब इन्फेक्ट, अ, किसी पर्टिकुलर ग्रेन के ऊपर इन्फेस्टेशन दिखाते हैं तो उस दौरान रेस्पिरेशन वगैरह की डिमांड के लिए इनके अंदर हम देखते हैं ये अपना हीट स्पॉट्स क्रिएट करते हैं। रेस्पिरेशन वगैरह की वजह से अपनी फेवरेबल कंडीशन बनाने के लिए ग्रेन्स के ऊपर हीट स्पॉट्स क्रिएट करते हैं। तो हीट स्पॉट्स कंडीशन किसमें देखी जाती है? rice Weevil में देखी जाती है, ध्यान रखेंगे आप इसे। ओके, वहीं अगर अब इनके हम life cycle के बारे में बात कर लें, अच्छा life cycle से पहले मैंने आपको कहा था कि rice Weevil और WHEAT WEEVIL के अंदर छोटा सा मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंस होता है। क्या होता है तो उसके बारे में अगर हम बात करें, the adults of Sitophagus oryzae are light brown in colour. ये जो rice Weevil है इनका जो कलर होता है वो लाइट ब्राउन होता है, having two pairs of spots on each elytra. मतलब जो इनके पंख होते हैं उनके ऊपर हम देखते हैं दो पेयर ऑफ स्पॉट्स, या हम कह सकते हैं चार स्पॉट्स देखे जाते हैं, रेडिश से, अ, येलोइश कलर के स्पॉट्स देखे जाते हैं, पर ये एब्सेंट होते हैं किसमें, WHEAT वीविल्स के अंदर। ठीक है, एक और ख़ास डिफरेंस होता है, the Sitophagus granarius can not fly, मतलब जो ये व्हीट वीविल्स हैं वो उड़ नहीं सकते। क्यों? क्योंकि विंग्स आर फ्यूज्ड, इनके विंग्स, विंग्स जो होते हैं वो फ्यूज हुए हुए होते हैं। While Sitophagus oryzae is strong flyer, जो हमारा राइस वीवल्स हैं ये उड़ सकते हैं अच्छे, या कह सकते हैं स्ट्रॉन्ग फ्लायर्स होते हैं। तो कहने का मतलब इस तरह से इन दोनों स्पीसीज के अंदर कुछ मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंस होते हैं, वो मैंने आपको बताया। ओके, वापस आते हैं अपने rice Weevil के ऊपर। इसकी life cycle क्या होती है? देखिए इनके अंदर ऑफकोर्स coleoptera के हैं ये, तो इनके अंदर कंप्लीट metamorphosis होगा। कंप्लीट metamorphosis होगा यानी कि लाइफ में चार मेन स्टेजेस होंगी, egg, grub, pupa and adults. Eggs, eggs क्या होते हैं तो देखिए वाइट 0.7 मिलीमीटर एंड 0.3 मिलीमीटर, मतलब इनकी लेंथ और ब्रेथ जो होती है वो इस तरह से दिखाई गई है। वाइट कलर के एग्स होते हैं। Single female can lay 250 to 300 eggs in her life span. अब एक अकेली फीमेल जो है वो 250 से 300 एग्स दे सकती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो सारे एग्स एक ही ग्रेन में होंगे, पॉसिबल नहीं है। एक ग्रेन के अंदर तो हम देख सकते हैं एक या कभी-कभी 2 से 3 एग्स जो होते हैं वो एक ही ग्रेन के अंदर दे दिए जाते हैं, लेकिन एक फीमेल अपनी पूरी लाइफ के दौरान 250 से लेकर 300 अपने एग्स ले कर सकती है। तो आगे होगी एग स्टेज के बारे में आपको समझ आ गया होगा। समर्स के अंदर 2 दिन के अंदर और विंटर्स के अंदर 6 से 9 दिन के अंदर इनके अंदर हैचिंग होती है और इनमें से क्या बाहर निकल आते हैं, लार्वा, या लार्वा को इस यहाँ पे पर्टिकुलर हम क्या कह सकते हैं, ग्रब कह सकते हैं। सबसे पहला वीडियो जो था है ना इस पूरी एंटोमोलॉजी सीरीज़ का, उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि जो बीटल्स होते हैं उनके लार्वा को हम क्या कहते हैं, ग्रब कहते हैं। तो ये वीविल एक तरह के बीटल के अंदर ही आते हैं, इसलिए इनके लार्वा को हम ग्रब कह रहे हैं। ये grubs जो होते हैं वो वाइट कलर के होते हैं, येलोइश ब्राउन हेड होते हैं, इनका हेड येलोइश ब्राउन होता है, लेगलेस होते हैं, पाँव नहीं होते इनके, प्लम्पी से होते हैं, गुदगुदे से देखे जाते हैं, बाइटिंग टाइप माउथ ऑर्गन्स होते हैं। coleoptera है तो बाइटिंग टाइप माउथ ऑर्गन होंगे और इंटरनली ही फीडिंग करने लगेंगे किसके ऊपर, ग्रेन्स के ऊपर। अभी जो grubs हैं आफ्टर 3 मॉल्टिंग 25 टू 30 डेज, 25 से 35 दिन बाद ये इनके अंदर ही क्या होती है, मॉल्टिंग्स होती हैं और ये डेवलप होके प्यूपा स्टेज के अंदर चले जाते हैं। रेस्टिंग पीरियड है आप जानते हैं, तो ये ग्रेन के अंदर ही होती है इनकी स्टेज। यहाँ लिखा है जैसा कि pupa inside the grains 2.5 millimetre to 3 millimetre in length, 2.5 से 3 मिलीमीटर लंबा होता है इनका प्यूपा, और फर्स्ट डर्टी वाइट कलर का होता है और बाद में वो कलर चेंज करके डार्क ब्राउन कलर का हो जाता है after some time. Pupa stage 4 से 7 दिन बाद समर्स में या विंटर्स के अंदर हम बात करें तो 14 से 20 दिनों बाद एडल्ट स्टेज में चली जाती है। एडल्ट स्टेज क्या होती है देख लीजिए कि ब्लैक ब्राउन कलर के एडल्ट्स होते हैं, 3.5 मिलीमीटर इनकी लेंथ होती है, स्नाउट पाई जाती है is about 1 millimetre long. Snout का जैसा कि मैंने बताया वीविल्स कहते ही हम उन insect को हैं जिनके पास स्नाउट हो, कितने 1 मिलीमीटर लंबी स्नाउट होती है, possess cleavate antenna at its base, और इनके ऊपर एंटीना क्लीवेट टाइप के होते हैं।
अब ये जो एडल्ट्स हैं वो पाँच दिनों बाद वापस मैटिंग करते हैं और एग लेइंग करते हैं। एग लेइंग कहाँ करती है फीमेल, ध्यान रखेंगे आप, ग्रेन के अंदर करती है, ठीक है। तो इस तरह से इनका life cycle कंप्लीट होता है और इस तरह से आपने देखा कि इनकी जो टोटल life cycle है वो कितनी है, वो 36 टू 69 डेज होती है। छः से आठ जनरेशन देखी जाती है पूरी एक साल के अंदर। ओके, तो इस तरह से अपन ने सब कुछ जान लिया, सब कुछ तो नहीं जाना, कंट्रोल management बाकी है, लेकिन मोस्ट ऑफ द चीज़ें जान ली किसके बारे में, rice Weevil के बारे में। अब हम बात करेंगे इनके management के बारे में। इनका management का टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आप देखेंगे कि जो और भी आगे वीडियो के अंदर हम insect पेस्ट के बारे में बात करेंगे उन सब का management जो है ना वो तो सेम ही है, इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उसे इसी वीडियो के दौरान अच्छे से हम बात कर लें। ओके, तो जैसा कि मैंने बताया कि STORED GRAIN PEST का management अपने आप में ही काफ़ी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो उसके बारे में अगर हम बात करें तो इसके बारे में बात हम तीन प्रिंसिपल्स के साथ शुरू करते हैं। तीन प्रिंसिपल्स या कह सकता हूँ मैं तीन मेन कॉन्सेप्ट जो कि अफेक्ट करते हैं stored grains के ऊपर लगने वाले पेस्ट को, उनके बारे में सबसे पहले बात करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए, grains under storage condition suffer damage mainly from rats, insect, mites and micro organisms. हम देखते हैं कि जो stored grains की जो पेस्ट है उन, वो उनके ऊपर या तो चूहों का अटैक होता है या insect का अटैक होता है, माइट्स का अटैक होता है या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अटैक देखा जाता है। इनमें से जो रैट्स हैं, जैसे कि नेक्स्ट में लिखा हुआ है, the problem of rats basically different from other. चूहों का management अलग तरह का अटेंशन माँगता है, उनका कंट्रोल अलग तरीके से किया जाता है, उसको हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात कर लेंगे। लेकिन which need special attention while rest three can be tackled together. लेकिन बाकी जो तीन हैं, insect, माइट और माइक्रो ऑर्गेनिज्म, उनको हम एक साथ इन पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को समझ के कंट्रोल कर सकते हैं। आइए बात समझ में। सबसे पहला कॉन्सेप्ट या सबसे पहली मेन चीज़ जो है वो है मॉइस्चर कंटेंट। मॉइस्चर कंटेंट बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है किसी भी पर्टिकुलर insect को ग्रो करने के लिए किसी stored grains के अंदर। जैसा कि लिखा हुआ है, for the proper development each insect and mite species require particular humidity. Her insect और माइट को पर्टिकुलर ह्यूमिडिटी चाहिए भाई अपनी ग्रोथ करने के लिए stored grains के अंदर, जो कि अलग-अलग ग्रेन्स के अंदर अलग-अलग देखी जाती है। तो इनकी रिक्वायरमेंट्स अलग-अलग होती हैं। जैसा कि आप मैंने यहाँ लिख रखा है, trogoderma granarium जो होता है उसको ज़ीरो से लेकर 1.9% तक की ह्यूमिडिटी एटलीस्ट चाहिए, मतलब मिनिमम इतना मॉइस्चर मिल गया तो वो अच्छे से ग्रो कर जाएगा और देन damage पहुंचाएगा। वहीं हम बात करें rhyzopertha dominica, है ना। तो इसका 9 टू 10% इसको मॉइस्चर की ज़रूरत पड़ती है। सिटोफिगस ओराइजी rice Weevil जिसके बारे में हम बात कर ही रहे हैं, इसे 9.5 से 11% मॉइस्चर की ज़रूरत होती है। वहीं ट्राइबोलियम कैस्टेनम जो होता है उसे हम देखते हैं 10% तक मॉइस्चर की ज़रूरत पड़ती है। तो कहने का मतलब हर insect की अपने आप में अलग-अलग क्या है, मॉइस्चर की डिमांड है। पर ख़ास बात यह है कि सबसे जो पहला insect है जो कि है trogoderma granarium, जिसको नॉर्मल लैंग्वेज हम कहते हैं Khapra Beetle, है ना, या Khapra Beetle जिसे कहते हैं, तो वो Khapra Beetle को हम देखते हैं 0 से 1.9 इतना कम मॉइस्चर भी मिल जाए तो ही ग्रो कर जाएगा, है ना। तो नेक्स्ट लाइन में देखिए, it is clear from the above that the moisture content of grain is mainly below 9 to 10%। Mainly moisture content तो सारे insect को 9 से 10% के लगभग ही चाहिए, यानी कि स्टोरेज से पहले अगर हम किसी ग्रेन का नौ से नौ परसेंट से कम मॉइस्चर कर देते हैं तो वो अच्छे से वहाँ पे डेवलप नहीं हो पाएगा कोई insect, Khapra Beetle को छोड़ के, है ना, क्योंकि Khapra Beetle को तो पॉइंट, वन पॉइंट नाइन तक परसेंट में मिल जाएगा तो ही ग्रो कर जाएगा, है ना। तो फिर दिमाग में आता है कि इस Khapra Beetle को कैसे मैनेज किया जाए, है ना, क्योंकि पहला कॉन्सेप्ट के अंदर मॉइस्चर है, मॉइस्चर तो इफेक्ट इतना कम तो कर नहीं सकते हम, 1.9% तो कम नहीं कर सकते। तो नेक्स्ट जो है वो कॉन्सेप्ट पे आते हैं हम, वो है अवेलेबिलिटी ऑफ ऑक्सीजन। ऑक्सीजन की जो डिमांड है उसको भी कंट्रोल किया जा सकता है। In the absence of minimum oxygen percentage the development of an insect cease and it dies. कहने का मतलब ये हुआ कि पर्टिकुलर ऑक्सीजन अगर नहीं मिली तो भी insect की डेथ हो सकती है अपनी ग्रोथ के लिए, है ना। तो वही हम लिख सकते हैं कि जो खापरा बीटल्स होते हैं इसको 16.8% ऑक्सीजन चाहिए होती है। नेक्स्ट लाइन में जैसा कि लिखा हुआ है कि इन्हें 16.8% oxygen content for the survival of eggs, therefore it multiplies may be checked by lowering the oxygen content to this level. मतलब अगर हम 16.8% से कम कर दें किसी जगह पे ऑक्सीजन लेवल को, अब ऑक्सीजन के लेवल को कम करने के लिए या तो ऑक्सीजन ही कम कर दो या फिर क्या कर दो, Fumigation कर दो, है ना। Fumigation मतलब अलग किसी तरह का पर्टिकुलर दूसरी गैस का धुआँ अगर वहाँ छोड़ दिया तो ऑफकोर्स वहाँ पे क्या ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाएगा और उससे Khapra Beetle को कंट्रोल किया जा सकता है। ओके, आगे बात समझ में। और देखो तीसरा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो है टेम्परेचर। टेम्परेचर कैसे? Temperature is the most important factor controlling the development of development and multiplication of insect. Her insect को डेवलपमेंट के लिए टेम्परेचर भी अच्छा चाहिए। Efforts should be made to prevent the heat spots by way of cooling, है ना। हमने जाना कि इनको ये रेस्पिरेशन के दौरान या अपनी ग्रोथ को पर्टिकुलर ऑप्टिमम बनाने के लिए किसी भी ग्रेन के ऊपर हीट स्पॉट्स बना लेते हैं ताकि अच्छे से वहाँ पे ग्रो कर सकें। लेकिन अगर हम वहाँ पे चिलिंग कर दें, उसी पर्टिकुलर जगह को ठंडा रखें, तो वहाँ पे हीट स्पॉट्स नहीं डेवलप हो पाएंगे, तो उसे भी हम कंट्रोल कर सकते हैं, है ना। इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो नेक्स्ट देखिए, turning the turning of the grains and control of infestation by fumigation also. Fumigation वगैरह से ही हम उसे ठंडक वगैरह देकर या किसी पर्टिकुलर चीज़ से उनको टर्न बार बार घुमाया जाए ग्रेन्स वगैरह को, तो इससे हम देख सकते हैं उनको ठंडा रखकर भी हम क्या कर सकते हैं, इस तरह से स्टोर्ड ग्रेन्स को कंट्रोल कर सकते हैं। तो समझ आ गया इस तरह से, मतलब मेन तीन कॉन्सेप्ट प्रिवेंशन एंड कंट्रोल तो आपने समझ लिया स्टोर्ड ग्रेन्स का, लेकिन पर्टिकुलर मेजर्स क्या ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, godowns should be clean well, moisture proof godown should always be preferred. मतलब गोडाउन जहां आप इसे स्टोर कर रहे हो, कर रहे हो अपने ग्रेन को, तो वो एकदम साफ़ सुथरा होना चाहिए। वहाँ पे पहले से कोई टूटे फूटे ग्रेन्स नहीं होने चाहिए किसी और insect के खाए हुए, वहाँ पे पुरान कोई दूसरे insect अवेलेबल नहीं होने चाहिए ना, मतलब साफ सुथरा होना चाहिए। All the cracks and holes present in the floor, walls and ceiling of the store should be filled with cement and levelled. मतलब उस जगह पे जहाँ हम स्टोर कर रहे हैं वहाँ दरारें वगैरह नहीं होने चाहिए, छोटे-छोटे छेद नहीं होने चाहिए। क्यों? क्योंकि वहाँ पर क्या होगा, insect रहेंगे, हमें तो नहीं दिखेंगे क्योंकि उन दरारों में है, लेकिन जब हम अपना, आ, ग्रेन छोड़ जाएंगे वहाँ पे तो उसके बाद वहाँ से निकल के उसे damage पहुँचाएंगे। तो वहाँ पे उन क्रैक्स वगैरह को सीमेंट से अच्छे से क्या कर देना चाहिए, कवर कर देना चाहिए। The dirt broken in infested grains of the stored grain should be removed. जैसा कि मैंने बताया कि मिट्टी वगैरह ना हो ज़्यादा और साफ़ सफाई अच्छे से होनी चाहिए। And burnt before new grain is stored. पुराना अगर कोई ग्रेन्स वगैरह पड़े हैं तो उसे जला के ख़त्म कर देना चाहिए। मतलब अगर वो ब्रोकन वगैरह है, है ना, ख़राब है, हमारे काम के नहीं है, तो उसे ख़त्म कर देना चाहिए। If the cracks and the holes of the godowns are suspected to harbour infest, infect, infect the insect, the, uh, godown should be treated with any of the following insecticide. अब ये सब बातें तो हम तब कर रहे हैं ना कि हम पहले ही सीलिंग वगैरह भर दें, लेकिन हमने स्टोर करके रख दिया, अब हमें दिमाग में आई कि अब तो भाई वहाँ पे सीलिंग्स, अ, जो है वहाँ क्रैक्स वगैरह हैं, तो अब हम क्या करें, तब वहाँ हम अपना हथियार काम में ले सकते हैं Fumigation का। Fumigation किन का कर सकते हैं, E D upon C T mixture जो होता है coleoptera के लिए काम में लिया जाता है for 24 hours 10 litre पर 40 cubic metre of space, particular dose दी हुई है यहाँ पे। 0.5 मेलाथियान को भी यूज़ कर सकते हैं। दिमाग में ये आता है कि Fumigation में ऐसा क्या होता है जिससे कि हम देखते हैं कि वहाँ पे, अ, insect मर जाते हैं, उसके insect ख़त्म हो जाते हैं। तो देखिए एक चीज़ तो मैंने पहले ही बता दी कि Fumigation से ऑक्सीजन का लेवल कम हो गया तो उससे डेथ हो गई। ऑक्सीजन का लेवल कम हो गया तो साथ में आप ये भी ध्यान में रखिएगा कि जो insects होते हैं उनके अंदर हम देखते हैं ट्रैकियल सिस्टम होता है रेस्पिरेशन का, जिसके अंदर हम देखते हैं इनके बाहर जो बॉडी पे जो होल्स होते हैं जिनसे हम ये ऑक्सीजन को लेते हैं वो डायरेक्ट सीधा सप्लाई होता है उसका किससे, मसल्स तक। ओके, ध्यान रखेंगे आप इसके अंदर कि ये ऑक्सीजन को सीधा ही मसल्स पे सप्लाई होता है। अब ऑक्सीजन का क्योंकि हमने देखा कि ट्रैकिया की हेल्प से सीधा सप्लाई है तो हमने बाहर ऑक्सीजन का सप्लाई ही कम कर दिया, Fumigation कर दिया वहाँ पे, बल्कि जहरीली गैस और छोड़ दी है ना, कोई पर्टिकुलर सी ओ टू वगैरह छोड़ दी, तो सी ओ टू नहीं एस ओ टू वगैरह छोड़ दी। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि इससे हम कर सकते हैं Fumigation की हेल्प से उन insect को ख़त्म कर सकते हैं। तो प्रिवेंशन मेजर्स भी आपको समझ आ गए। तो इस तरह से किसी भी तरह की स्टोर्ड ग्रेन्स का अगर आपसे कोई पूछ ले कि कंट्रोल या management किस तरह से किया जाता है तो आप इस तरह से देख सकते हैं। ओके, I hope ये टॉपिक आपको समझ आया होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो था। ओके, तो चलिए फटाफट से नेक्स्ट insect पेस्ट के बारे में बात करते हैं, जो कि है lesser grain borer. Lesser grain मतलब ग्रेन की क्वालिटी को लेस कर देगा। कैसे कर देगा? देखिए rhyzopertha dominica, scientific name क्या है? rhyzopertha dominica है। ऑर्डर इसका भी coleoptera ही है। ध्यान रखेंगे कि STORED GRAIN PESTS जो हैं वो मोस्टली coleoptera के ही हैं, और इसकी जो फैमिली है वो है बॉस्ट्राइकिडी। ओके, बॉस्ट्राइकिडी इसकी फैमिली है। वहीं हम इसके अगर कॉमन नेम की बात करें तो ये है लाल सुरही और थूथनहीन सुरही, ये कुछ कॉमन नेम्स हैं। होस्ट की बात करें तो ये वीट, राइस, मेज, ज्वार, बार्ले और ग्राम फ्लोर और साथ में ड्राई फ्रूट पे भी इसका अटैक देखा जाता है। ओके, तो मतलब होस्ट जो है काफ़ी सारे अलग अलग हैं। और हम बात करें इसकी damage की कि किस तरह से ग्रेन की क्वालिटी को लेस कर देगा, तो देखिए the damage is caused by both beetles and grubs. Damage यहाँ भी दोनों ही करते हैं, बीटल्स भी करते हैं, grubs भी करते हैं, but beetle is more harmful than grub. पहले मैंने बताया था कि rice Weevil के अंदर grubs ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव थे हैं, लेकिन यहाँ बीटल्स ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव हैं। कैसे? तो देखिए next line, the grubs cut down cut out the starchy content of the grain. Grain का जो स्टार्ची कंटेंट होता है उसको ख़त्म कर लेते हैं कौन? हम देखते हैं ये grubs, leaving the outer husk, outer surface उसकी जो होती है वो छोड़ देते हैं, लेकिन जो बीटल्स हैं वो तो आउटर सरफेस भी नहीं छोड़ते, मतलब कंप्लीट डिस्ट्रक्शन कर देते हैं, है ना, मतलब होल ग्रेन को ही खत्म करके छोड़ते हैं। While beetles destroy whole grains which are reduced to frass and waste flour, एकदम फ्लोर मतलब आटा सा छूट जाता है, मतलब काफ़ी पूरा का पूरा ग्रेन्स को खत्म कर देते हैं, कहने का मतलब ये हुआ। तो इस तरह से हम देखते हैं कि यहाँ बीटल्स फॉर्म जो है वो ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होती है, किससे? ग्रब फॉर्म से, ध्यान रखेंगे आप। नेक्स्ट देखिए, the grub which are unable to penetrate the grain feed on the waste flour left by the adults. यहाँ जो grubs होते हैं एडल्ट्स ने जो फ्लोर वगैरह छोड़ा है उसके ऊपर फीडिंग करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, the serious damage is cause during May to August. मई से अगस्त के अंदर इसका ज़्यादा damage देखा जाता है। ओके, वही एनवायरमेंटल कंडीशंस ज़्यादा मिल जाती हैं, फेवरेबल होती हैं, तो वहाँ damage देखा जाता है। ओके, life cycle की अगर हम फटाफट बात कर लें तो देखिए यहाँ टोटल life cycle या कह सकते हैं कंप्लीट metamorphosis देखा जाता है। coleoptera है तो कंप्लीट metamorphosis होगा। लाइफ के अंदर चार मेन स्टेजेस होंगी, egg, larva, pupa and adult. Eggs के अंदर क्या खास बात होती है तो देखिए लेड आइदर सिंगली और समटाइम्स इन क्लस्टर। ये जो ग्रेन्स हैं वो क्या होते हैं, या तो सिंगल ले किए जाते हैं या क्लस्टर में भी किए जाते हैं। एक सिंगल फीमेल 300 से 500 तक एग्स अपने एक लाइफ में छोड़ सकती है। ओके, पिछले के बारे में मैंने आपको बताया था, अ, कि ये इंटरनल फीडर्स हैं, तो ये भी क्या हैं, इंटरनल फीडर्स ही हैं।
तो जैसा कि मैंने बताया था rice Weevil भी इंटरनल फीडर्स होते हैं, ये भी इंटरनल फीडर्स होते हैं, तो अंदर ही इसकी एग लेइंग होगी एंड अंदर ही damage पहुंचाएंगे। पाँच से छः दिन के बाद समर्स में या पंद्रह से इक्कीस दिन बाद विंटर्स के अंदर इनके अंदर से हैचिंग होगी और लार्वा बाहर आएंगे। लार्वा जो हैं वो क्या होते हैं, तो खास बात देखिए कि वाइट कलर के होते हैं, enter into the grain generally near the comparative short, soft embryo. Soft embryo part जो होता है उसको damage पहुंचाने लगते हैं। And, uh, five to four, uh, four to five moulting होती है और ये सी शेप इनके लार्वा होते हैं। चालीस से पचास दिन बाद लार्वा स्टेज से प्यूपा स्टेज होती है। प्यूपा स्टेज भी इनसाइड द ग्रेन भी होती है या हो सकता है आउटसाइड भी हो। तो यहाँ लिखा है इनसाइड द ग्रेन और outside the grain dirty white colour का होता है, इरेगुलर इसकी शेप होती है। ठीक है, लार्वा स्टेज सात से आठ दिन बाद एडल्ट फॉर्म में बदल जाती है, एडल्ट्स बाहर आते हैं। कैसे होते हैं एडल्ट, तो ब्लैक ब्राउन कलर के होते हैं, थ्री टू फोर मिलीमीटर इनकी लेंथ होती है। Head turn down under the thorax, thorax के अंदर इस तरह से आगे की तरफ झुका हुआ इनका हेड देखा जाता है। तो कहने का मतलब ये एडल्ट फॉर्म के कुछ कैरेक्टर हैं जो कि चार से पाँच दिन बाद मैटिंग करने के बाद एग्स ले करेंगे और वापस इनकी life cycle चल पड़ेगी। ओके, तो टोटल life cycle कितने दिन की होती है, fifty six to eighty four days की होती है, छप्पन से चौरासी दिन की होती है, पाँच से सात जनरेशन देखी जाती है एक साल के अंदर। ओके, तो इस तरह से हमने life cycle भी देख ली किसकी, Lesser Grain Borer की। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, management सबका, मतलब कह रहे हैं ना stored grains जो है उनका management का जो मेन फॉर्म है वो सेम होती है, लेकिन पर्टिकुलर हर insect के लिए नेचुरल एनिमीज अलग दिए जाते हैं कि हर insect के लिए नेचुरल एनिमी होता है, उसके इंतजाम भी कर दिया है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो पीडीएफ अवेलेबल है। जैसा कि मैं हर वीडियो के अंदर एक नीचे पीडीएफ अवेलेबल कराता हूँ, तो इस वीडियो के नीचे भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी पीडीएफ अवेलेबल है, आप चाहें तो उसे डाउनलोड करके इनके जो नेचुरल एनिमीज़ हैं, जो इनके एग्स के ऊपर या इनके grubs के ऊपर अटैक करके इन्हें ख़त्म कर सकते हैं, तो उनके बारे में भी आप नीचे पढ़ सकते हैं। ओके, तो चलिए फटाफट से अब लास्ट insect के बारे में भी बात कर लेते हैं, जो कि है Khapra Beetle या Khapra Beetle भी जिसे कहा जाता है, है ना। Khapra Beetle के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपने शुरू से ही जान ली हैं अब तक। क्या क्या जान ली है? ये जान ली है कि एक तो पहला एक्सटर्नल फीडर है, मतलब बाहर से ग्रेन का अटैक पहुंचाता है। दूसरा आपने ये जाना था कि इसके ग्रोथ के लिए पर्टिकुलर मॉइस्चर जो होता है वो वन पॉइंट नाइन परसेंट, यानी कि इतना कम मॉइस्चर भी मिल जाए तो ये सर्वाइव कर जाता है। फिर आपने देखा कि अगर ऑक्सीजन का लेवल कम कर दिया जाए तो इन्हें कंट्रोल किया जा सकता है, है ना। तो इस तरह से Khapra Beetle के बारे में या Khapra Beetle के बारे में कुछ बातें हमने कर चुके हैं। अब थोड़ी सी और बातें करते हैं। क्या, देखिए इसका scientific name जैसा कि आप देख सकते हैं ये है trogoderma granarium. Okay, trogoderma granarium इसका scientific name है। ऑर्डर वही coleoptera ही है, फैमिली डर्मेस्टिडी, डर्मेस्टिडी इसकी फैमिली है। कॉमन नेम क्या है, खापरा को खापिया पाई या वांताई भी कहा जाता है।
है ना। खापिया, पाइया, वांतारी कॉमन नेम है। पर्टिकुलर रीज़न तो क्या दूँ मैं, पर्टिकुलर आपको याद ही रखना पड़ेगा इसे। खैर होस्ट, होस्ट की अगर हम बात करें तो इसका अटैक वीट, राइस, ज्वार, बाजरा और मेज़, इनके ऊपर इसका अटैक देखा जाता है। damage की अगर हम बात करें किस तरह से damage पहुंचाता है ये Khapra Beetle, तो एक इंपॉर्टेंट बात जो नीचे लिखी है वो ये है, unlike other beetles the adult in this case is harmless, है ना। जैसा कि अब तक हमने देखा कि जो पहले के बीटल्स थे उनके अंदर ग्रब और एडल्ट दोनों ही इसके डिस्ट्रक्टिव हैं, तो लेकिन यहाँ हम देख रहे हैं कि जो एडल्ट है वो हार्मलेस है, है ना, या फिर इनका damage बहुत कम है। कैसे, नेक्स्ट देखिए, and the damage is caused only by the larval stage. Main जो damage है वो मोस्टली लार्वल स्टेज से ही देखा जाता है। ओके, तो आ गई बात समझ में आपकी। नेक्स्ट लाइन देखिए, the grub first attack at the embryo point. जो grubs हैं वो एम्ब्रियो पॉइंट पे अटैक करते हैं, but later when infestation is severe other parts of grain are also badly damaged. पहले तो damage एम्ब्रियो पे होता है, बट बाद में अदर पार्ट्स को भी हम देखते हैं सीवियर इन्फेस्टेशन के अंदर damage पहुंचाया जाता है। Usually the infestation occurs in superficial layers of the grain. बहुत इंपॉर्टेंट याद रखेंगे आप, Khapra Beetle जो है इसका इन्फेस्टेशन ऊपर ऊपर की जो लेयर्स हैं उसके अंदर देखा जाता है। जहाँ स्टोर किया गया है किनको, आ, हम देख रहे हैं ग्रेन्स को, तो उनकी जो ऊपर वाली लेयर्स होंगी उसके अंदर ही देखा जाएगा खापरा, है ना, एकदम डीप अंदर तक, लास्ट में नहीं होगा, बॉटम में नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया था ऑक्सीजन डिमांड, ऑक्सीजन चाहिए इन्हें ग्रोथ करने के लिए, तो इसलिए हम देखते हैं ऑक्सीजन तो ऊपर ऊपर वाली लेयर्स में ही होती है, तो इसलिए यहाँ लिखा है usually the infestation occurs in the superficial layers of the grain as the pest do not penetrate beyond some depth, मतलब ज़्यादा गहराई में नहीं जाता। Maximum damage by the pest is caused during the July to October, जुलाई से अक्टूबर के अंदर इसका मैक्सिमम damage देखा जाता है। Since it mainly feeds on embryo, germination power of the infested grains is adversely affected. जैसा कि मैंने बताया कि ग्रब फॉर्म जो है वो मेनली damage पहुंचा रही है एम्ब्रियो को, तो इस वजह से इसका सीड जो है अच्छे से काम का नहीं है कुल मिला के कहने की बात है ना। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें इसकी life cycle की, तो देखिए ऑफकोर्स coleoptera चार मेन स्टेजेस। पहली स्टेज एग, एग्स जो होते हैं उसके अंदर क्या देखते हैं हम, सिंगली और लेयरली, rarely four to five together among the grains. Grains के ऊपर हम देखते हैं इसके दो से पाँच एग्स जो है ले किए जाते हैं। एक्सटर्नल फीडर्स हैं, ध्यान रखेंगे आपसे। और 0.5 मिलीमीटर लॉन्ग होते हैं। फीमेल्स ले अबाउट 125 टू 150, मतलब 125 से 150 एग्स जो है एक बारे में ये अपनी पूरी life cycle के अंदर एग ले करती है फीमेल। 6 से 16 दिन बाद इसके अंदर से लार्वा निकल आते हैं। लार्वा या ग्रब फॉर्म जिसे हम कह सकते हैं वो वाइट कलर के होते हैं, लेटर येलोइश जो बाद में येलोइश कलर के हो जाते हैं। The long hairs are also found at the hind end of the body. Body के लास्ट में बाल जिसको लॉन्ग हेयर्स जो कह रहे हैं वो भी देखे जाते हैं। लार्वा यूजुअली 4 मॉल्टिंग के बाद हम देखते हैं प्यूपा के अंदर बदल जाता है। एक चीज़ लिखी है, male grub takes nine to nineteen to twenty eight days, whereas female grubs take twenty to thirty seven days. Particular इतने ड्यूरेशन के बाद ये जो मेल एंड फीमेल्स हैं वो हम देखते हैं प्यूपा स्टेज में आ जाते हैं। प्यूपा जो है वो in the last larval skin among the grains और इन दी कोकून्स, या तो कोकून्स के अंदर लार्वा स्टेज बनती है या फिर हो सकता है ग्रेन्स में भी देखी जाती है। डार्क एंड ब्राउन कलर के होते हैं, having the reddish, reddish brown hairs on it, reddish brown colour के हेयर्स भी देखे जाते हैं इनके ऊपर। हेयर्स वाली स्टेज किसमें, क्योंकि सिल्कन कोकून वगैरह है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि प्यूपा स्टेज के बाद चार से सत्ताईस दिन बाद इसमें से एडल्ट्स बाहर आते हैं। एडल्ट्स की कैरेक्टरिस्टिक्स भी आप देख सकते हैं कि ब्लैक कलर ब्राउन कलर के होते हैं। एडल्ट जो है वो 2.5 मिलीमीटर लेंथ के होते हैं। The male is almost half the size of the female. Male जो होते हैं आधे होते हैं किससे, फीमेल से, फीमेल बड़ी होती हैं। ओके, एडल्ट्स चार से पाँच दिन बाद मैटिंग के बाद एग्स ले करेंगे, वापस जिनमें से लार्वा बाहर आएंगे, इन्फेस्टेशन करेंगे एक्सटर्नली एंड life cycle वापस चल पड़ेगा। तो कहने का मतलब ये हुआ टोटल life cycle 32 से लेकर हम 84 डेज़ के देखते हैं, 20 से 22 जनरेशन्स देखी जाती है एक साल के अंदर। तो कहने का मतलब ये हुआ कि इस तरह से हमने जान लिया किसके बारे में, Khapra Beetle के बारे में। ओके, तो ये था हमारा आज का वीडियो। जैसा कि मैंने बताया कि ये वीडियो एक तरह से पार्ट वन है। इस वीडियो का जो सेकंड पार्ट होगा उसके अंदर हम red flour beetle, Angoumois grain moth, pulse beetle और साथ में ग्रेन माइट, इनके बारे में भी अच्छे से बात करेंगे। और हमेशा की तरह इस वीडियो के अंदर जो कुछ भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया है उसकी एक पीडीएफ फॉर्म नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप चाहें तो उसे डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। साथ में अगर आप जनरल एग्रीकल्चर की नॉलेज और क्वेश्चन आंसर्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। और इसी तरह की वीडियोस के लिए जुड़े रहिए agricultural studies से।